Hello everyone and welcome to educaptain. So यार आज वाले लेक्चर के अंदर मैं आपसे बात करूंगा lost Spring की। यार देखो ये ना इसका पार्ट वन है। एक्चुअल में इस चैप्टर के अंदर आपके पास दो स्टोरीज है। एक स्टोरी हमारी साहिब आलम की है और दूसरी हमारी मुकेश की स्टोरी है, जो कि दोनों ही अलग-अलग है। तो मैं एक पार्ट के अंदर आपको साहिब आलम वाली जो है आज पूरी स्टोरी कराने वाला हूँ। Then next part जो कि आज ही अपलोड हो जाएगा वो आपका शाम को मुकेश वाली स्टोरी हम वहाँ करेंगे। तो अगर मैं इस चैप्टर की बात करूँ तो देखो सबसे पहली चीज़ आपको खास ख्याल रखनी है यार, ये जो चैप्टर के ऑथर हैं उनका नाम क्या है हमारी, वो है हमारी अनीस जंग, ठीक है, अनीस जंग। हमेशा ध्यान रखना बेटा, जब कभी भी आप अपने आंसर्स की फ्रेमिंग करोगे ऑथर के नाम हमेशा लिखने की एक आदत डालो, उससे थोड़ी सी आपकी आंसर्स के अंदर वजन आ जाता है। तो बिना समय वेस्ट के मैं आपको इस चैप्टर की पहले पूरी समरी बहुत कायदे से समझाऊंगा, उसके बाद हम क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे। तो यस, सबसे पहले अगर मैं चैप्टर की बात करता हूँ आपसे तो ये है क्या। इस चैप्टर में हमने सबसे, सबसे ज़्यादा जो फोकस करना है वो करना है साहिब आलम की। साहिब आलम कौन है? एक छोटा सा बच्चा है जो कि कहाँ रहता है, सीमापुरी के अंदर रहता है। छोटा सा मेरा मतलब इतना भी छोटा नहीं कि गोद के अंदर है, अच्छा खासा चार पाँच, अ, जो है छः सात साल का एक बच्चा है, ठीक है। और वो क्या करता है एक्चुअल में, वो कूड़ा उठाता है। कहाँ पे? सीमापुरी के अंदर। और सिर्फ साहिब आलम ही नहीं है जो सीमापुरी के अंदर कूड़ा उठाता है, ऐसे बहुत से बच्चे हैं। तो हमारी अनीस जंग जी जो है ना, इस चैप्टर के अंदर आपको चाइल्ड लेबर जो है, कैसे एक जो बच्चे हैं वो छोटी छोटी सी उम्र के अंदर अपनी फैमिली के सर्वाइवल का पार्ट बनते हैं, वो इस स्टोरी के अंदर दिखाया गया है, सो that जो हमारी गवर्नमेंट्स हैं, जो हमारे ऑफिशियल्स हैं, उनकी नज़र जो है इस तरफ भी पड़े, ठीक है भाई। तो यहाँ पे पॉइंट ऑफ डिस्कशन एक्चुअल में है क्या, पॉवर्टी एंड चाइल्ड लेबर। जो हमारी साहिब आलम की स्टोरी है वो पूरी, अ, चाइल्ड लेबर और पॉवर्टी के ऊपर, अ, जो है आधारित है। चलते भाई, तो यहाँ पे the author encounters rag picker in Seemapuri. जो हमारी ऑथर है अनीस जंग जी, वो बहुत सारे कूड़ा उठाने वाले लोगों को मिलते कहाँ पे, सीमापुरी में। और यकीन मानो वो ये देखती हैं कि सीमापुरी के अंदर कूड़ा साफ करना, कूड़ा उठाना भी एक तरीके की आर्ट है। उनके हाथ जो है इस तरीके से चीज़ों को जो है, अ, बाइफर्केट कर रहे, डिस्ट्रीब्यूट कर रहे अलग-अलग तरीके के कूड़े को, मतलब टाइप्स ऑफ कूड़े को अलग-अलग तरीके से डिस्ट्रीब्यूट कर रहे, जिसको देखकर वो जो है बड़ी हैरान रह जाती है कि यार इत-, ये तो बिल्कुल एक कला की तरह है, फाइन आर्ट हो गया, ठीक है। तो सीमापुरी कहाँ है? सीमापुरी है पेरीफेरी ऑफ दिल्ली, मतलब कि दिल्ली से सट के ही है, बिल्कुल एकदम एग्जैक्ट दिल्ली के अंदर नहीं, बट हाँ उसके सट के है बिल्कुल, ठीक है। Seemapuri and Delhi are poles apart in amenities and lifestyle. जो सीमापुरी और दिल्ली है उनके लाइफस्टाइल के अंदर, उनके रहन सहन के अंदर बहुत ही ज़्यादा फर्क है, ठीक है। Rag picking is livelihood for the people in Seema, Seemapuri. Seemapuri के अंदर जो ल-, लोग रहते हैं उनके लिए कूड़ा उठाना एक्चुअल में एक कला है, एक आर्ट है, वो उनकी लाइफस्टाइल का पार्ट है, उसी से ही वो अपनी रोज़मर्रा की ज़िंदगी जो है वो जीते हैं, उसी से उनके घर के अंदर खाना आता है, राशन आता है। बात आई समझ में?
देन अब वो ये लोग है कौन एक्चुअल में? ये है रेफ्यूजीज फ्रॉम बांग्लादेश। बांग्लादेश के जो रेफ्यूजीज हैं वो सारे हमारे दिल्ली की सीमापुरी के अंदर रहते हैं, जिन्होंने अपना घर जो है वो तूफानों के अंदर जो है वो खो दिया था और कुछ लोग जो है अर्बनाइजेशन की वजह से वहाँ से चल के यहाँ पे आ गए थे। बात है समझ में? मेजर जब भी हमें बात लिखनी पड़ेगी कि वो लोग कौन थे जो सीमापुरी के अंदर आके रहते थे, तो वो रिफ्यूजीज थे बांग्लादेश से, जो कि जिनका घर जो है स्टॉर्म्स के अंदर जो है तबाह हो गया था, तब वो यहाँ पे आए थे। ठीक है, इन लोगों के लिए डिसअपॉइंटमेंट जो है ना वो बड़ी कॉमन सा फिनोमेना है, मतलब डेली लाइफ के अंदर निराश होना, हताश होना, मानो कि इनका जैसे लाइफ का ही पार्ट बन गया हो। देन उसके बाद ये बिल्कुल ही नंगे पैर जो है चलते हैं, सब तो नहीं चलते होंगे बट हाँ मैक्सिमम जो लोग वहाँ पे हैं वो नंगे पैर ही चलते हैं। क्यों? क्योंकि उनके पास उतनी अफोर्डेबिलिटी नहीं है कि वो अपने लिए कुछ एक बेटर चप्पल, बेटर शू कुछ परचेज कर सके। ठीक है, गार्बेज मीन्स लाइवलीहुड, उनके लिए गार्बेज का कूड़ा का मतलब ही उनकी जो है घर के खर्चे चलाने का एक साधन है, जरिया है। ठीक है, जो उनके बड़े लोग हैं, लेकिन बच्चों के लिए जो चीज़ें उनके अंदर लिपटी हुई है, कूड़ों के अंदर जो लिपटी हुई है, वो उनके लिए एक तरीके का खजाना है। बच्चे जो आपस में बड़ा कंपटीशन करते हैं कि आज मुझे ये मिला, कभी-कभी उनके लिए आप देखोगे ना, इस स्टोरी का जो नाम है, स्टोरी का जो टाइटल है, sometimes I find a rupee in the garbage, मतलब कि आप साहिब आलम ने ये बात बोली है, वो कहता है कि भाई कभी कभार तो मुझे एक रुपया मिल जाता है कूड़े के अंदर। तो समझ रहे बच्चों के लिए एक, एक खजाने की तरह है वो, वो खजाने की तरह ढूंढते हैं कि आज मुझे कुछ बेटर मिल जाए, आज मुझे कुछ बेटर मिल जाए। और जो बड़े हैं वहाँ पे उनके लिए ये उनकी ज़िंदगी चलाने का एक साधन है, एक रास्ता है। बात है समझ में? देन उसके बाद दे लिव इन हटमेंट्स, ठीक है, वो झोपड़ियों के अंदर जो है वहाँ पे रहते हैं। Sahib Alam is one among the rag pickers, जो साहिब आलम है वो भी कूड़ा उठाने वालों में से कोई एक है, बट वो बच्चा है। ठीक है, Sahib Alam means lord of the universe, ironical. देखो यहाँ पे ये बात, यहाँ से क्वेश्चन बनता है कि साहिब आलम का मतलब क्या है। साहिब जो हमारी अनीस जी है ना, वो ये देखते हैं कि यार इस बच्चे का नाम साहिब आलम है, जिसका मतलब है यूनिवर्स का लॉर्ड, और वो एक्चुअल में क्या कर रहा है, वो एक कूड़ा उठा रहा है यहाँ पे। तो ये बड़ी ही आयरनिकल सी बात हो गई। ठीक है, Sahib in instructor, Sahib is interested in the game of tennis out of his reach. एक बार जो है uh, वहाँ पे साहिब उन्हें बताता है कि मुझे भी बड़ा टेनिस खेलने का बड़ा मज़ा है, बट मन करता है, बट मैं नहीं खेल सकता क्योंकि हमारे लिए तो ये गेम बनी ही नहीं है, मतलब हम इसको नहीं खेल सकते हैं। ठीक है, गेट फिर उसके बाद एंड में आते आते जो है जो साहिब आलम होता है वो एक टी के स्टॉल पे, चाय की टपरी पे जो है वो काम करने लग जाता है, जो जिसमें उसको बड़ा ही हैवी सा कैनिस्टर जो है वो उठाना पड़ता है और उसको उसके मास्टर के लिए जो वहाँ पे जिसकी टपरी है उसके लिए काम करना पड़ता है। Loses his carefree look and freedom, जिसके अंदर जिससे जब जैसे ही वो चाय की टपरी पे काम करता है तो वहाँ पे वो जो केयर फ्री नेचर सा था ना उसका पहले कि भाई कूड़ा उठा रहा है पूरे दिन, कर रहा है तो कर रहा है, नहीं कर रहा तो नहीं कर रहा, लेकिन अब उसको मास्टर के लिए काम करना पड़ रहा था और उसकी फ्रीडम जो है वो सारी चीज़ें ख़त्म हो गई थी। बात है समझ में? तो ये पूरी स्टोरी है मेरे भाई इसके अंदर। अब चलते हैं ज़रा आगे की ओर।
अब मैं सबसे पहले आपको इसकी थीम समझाता हूँ। देखो, मैं हमेशा से आप लोगों को एक चीज़ बोलता हूँ, हमारे पेपर के अंदर जो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व बनता है और जो क्वेश्चन नंबर थर्टीन बनता है उसके अंदर जो है चीज़ें आते हैं सिचुएशनल बेस्ड, ठीक है। आपको सिचुएशन दे दी जाती है, किसी भी चैप्टर के हिसाब से दे, दे दी जाती है कि अगर आप साहिब आलम की जगह होते तो आपके ऊपर क्या बीतती, आप अपनों को सुधारने के लिए क्या करते, वो करते, तो ये सारी चीज़ें बतानी है। तो उस केस के अंदर हमारी जो थीम है चैप्टर की वो बहुत ही ज़्यादा काम आती है। और ये जो दो नंबर के क्वेश्चन है, ये जो है सॉरी एक ये पाँच नंबर का और ये पाँच नंबर का, दस नंबर का ये क्वेश्चन आता है पूरे पेपर के अंदर, क्योंकि बहुत बड़ी वेटेज रखता है। और यार देखो, मैं आप लोगों को एक बात बताऊँ, इस चैनल के ऊपर प्रॉपर पूरी कंप्लीट प्रिपरेशन जो है ना मैं आप लोगों के इंग्लिश लैंग्वेज की करवा रहा हूँ। आप यहाँ पे देख सकते हो, मैं बिल्कुल सीक्वेंस के अंदर हर एक चीज़ करवा रहा हूँ मेरे भाई। आप ये देख सकते हो, इस एक्सेल का लिंक जो है ना मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर दे दूंगा। आपका unseen passage, notice writing, formal informal, letter to editor, सारी चीज़ें बिल्कुल डे वाइज मैं करवा रहा हूँ। और बाकी आप हमारा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर उसका भी लिंक डलवा रहा हूँ। उसके अंदर बहुत सारे बच्चे हैं जो कि आपके आपस में जो डाउट्स होता है ना मेरे भाई, आप वहाँ से उनसे पूछ सकते हो, उनसे क्वेश्चंस मांग सकते हो। बच्चे अमेजिंग तरीके से जो है वहाँ पे अपनी प्रिपरेशन कर रहे हैं। और बाकी यार देखो, अभी तो मैं आप लोगों की प्रिपरेशन करवा रहा हूँ, लेकिन अगर आप एंड डेज के अंदर देखोगे ना, यहाँ पे मैंने आपके रिवीजन के जो है पाँच दिन निकाल रखे हैं। वादा कर रहा हूँ मेरे भाई, एंड डेज के अंदर आप लोगों की ऐसी तैयारी कराऊंगा ना, एक एक घंटे के अंदर पूरी पूरी इंग्लिश निचोड़ेंगे ढंग से। बने रहना चैनल के ऊपर, मजा आ जाएगा आप लोगों को। नहीं किया सब्सक्राइब तो सब्सक्राइब करके रखना। देखो यार, अब थीम समझते हैं। The theme of the story revolves around the loss of the childhood innocence and dreams due to the socio economic disparities. यहाँ पे ये जो इस ये पूरा चैप्टर है, ये पूरा चैप्टर हमें ये बता रहा है कि कैसे जो बचपन है, ठीक है, जो चाइल्डहुड की इनोसेंस है, वो जो है सोशल इकोनॉमिक डिस्पैरिटीज जो होती है, मतलब कि जो डिफरेंसेस है उनके बीच में कैसे जो है ये बच्चे जो अपना बचपन खो देते हैं, ठीक है। And the prevalence of child labour, ठीक है। साहिब द प्रोटैगनिस्ट, प्रोटैगनिस्ट का मतलब होता है जो लीडर होता है, मतलब उन सबको दर्शाने वाला। मतलब साहिब तो एक बंदा हो गया, एक बच्चा हो गया जो कि बाकी रैग पिकर्स को दर्शा रहा है। तो द साहिब जो प्रोटैगनिस्ट है symbolises the countless children who are forced to abandon their childhood and education in order to work and contribute to their family survival. कह रहा है कि साहिब तो एक सिंबल वाला बच्चा है जो कि ऐसे कई सारे बच्चों को दिखाता है जो कि एक्चुअल में अपना पूरा बचपन, अपनी पूरी एजुकेशन, अपनी फैमिली की सर्वाइवल के लिए उन्हें बलिदान देना पड़ता है, छोड़ना पड़ता है, खोनी पड़ती है उनको, ताकि वो सर्वाइवल कर पाए, ठीक है। The story shed light on the systemic issues that perpetuate the situation and calls for social awareness. ये जो स्टोरी है, ये बात ध्यान से समझना, ये बड़ी इंपॉर्टेंट लाइन है। ये जो स्टोरी है ये लाइट डालती है उन सारे इश्यूज पर जो सिचुएशन एक्चुअल में अभी हो रखी है, जिस पे सोशल अवेयरनेस की ज़रूरत है और चेंज लाने की ज़रूरत ज़रूरत है to ensure a better future for the under privilege children of India.
ये जो स्टोरी है ये एक्चुअल में लाइट डालती है कि जो हमारे अंडर प्रिविलेज चिल्ड्रन हैं, जिनके पास ज़्यादा कुछ चीज़ें नहीं हैं, उनको हम जो है मेन फ्रेम में ला सकें, उनको भी अच्छी क्वालिटी एजुकेशन, अच्छी सारी चीज़ें प्रोवाइड कर सकें। चलें भाई, तो ये पूरी थीम है, ये लाइनें अगर आप लिखोगे एक्चुअल में वजन आएगा आंसर्स के अंदर हमेशा। देखते हैं भाई, what comes, uh, what could be some of the reasons for the migration of the people from villages to cities। मैंने अभी बोला ना कि क्यों लोग जो है वो विलेजेस से सिटीज़ की तरफ आ गए थे, क्यों आए थे। पहला तो मैंने आप लोगों को बताया कि जो स्टॉर्म्स था उसकी वजह से आए थे, और कुछ अर्बनाइजेशन की बेटर क्वालिटी लाइफ के लिए भी यहाँ पे आए थे। देखते क्या लिखते हैं। There are many factor that cause migration of the people from Bangladesh to Seemapuri. बहुत सारे फैक्टर्स हैं, जैसे कि पहला है हमारा अर्बनाइजेशन। अर्बनाइजेशन का मतलब होता है शहरी इलाकों के अंदर आना, रोजगार ढूंढना, उनका लाइफस्टाइल जीना, ठीक है। तो अर्बनाइजेशन हो गया, एजुकेशन हो गया, एम्प्लॉयमेंट हो गया कि भाई उनको रोज़गार मिले, उनको पढ़ाई मिले, उनकी सेफ्टी मिले, और जो बेसिक चीज़ें, ज़रूरत की चीज़ें जो चाहिए होती है वो सारी चीज़ें उन्हें यहाँ पे मिल जाए, जैसे कि हॉस्पिटल्स हो गए और आपकी जो भी चीज़ें होती है बेसिक सारी, वो सारी चीज़ें मिल जाए। सम विलेजर जो है voluntarily move to cities in the search for jobs and better civic and health facilities. कुछ लोग तो जो है वो बेटर, uh, मतलब वॉलंटरीली मतलब खुद जो है वहाँ से निकल के आए हैं, क्यों? अपना जो है बेटर जॉब के लिए, बेटर लाइफस्टाइल के लिए, हेल्थ फैसिलिटीज़ के लिए, सबके लिए। Other are forced to migrate when natural disaster like flood, storm, drought, famine extra destroy their house and their properties. देखो कुछ लोग तो जो है खुद ही निकल के आए हैं कि भाई हमें बेटर लाइफस्टाइल मिल सके, और कुछ लोग जो हैं क्योंकि बांग्लादेश के अंदर उनके घर जो है वो तबाह हो गए थे, किसकी वजह से? स्टॉर्म की वजह से, जो यहाँ पे जो है ड्रॉट पड़े थे, यहाँ पे फ्लड आया था, उनकी वजह से उनके घर तबाह हो गए थे, तो वो यहाँ पे आए थे। ये बात आपको लिखनी है, ठीक है। चलो भाई अब चलते हैं ज़रा। अब देखो ये ना एक एक्सट्रैक्ट बेस्ड क्वेश्चन है। आप लोगों ने मेरे को हमेशा से एक बात कहते हुए सुना होगा कि यार मैं ना थोड़ा सा फोकस फोकस करता हूँ कि यार आप लोग ना लाइन बाय लाइन चीज़ें ज़रूर पढ़ो। देखो हमने पूरी स्टोरी पढ़ ली, अभी जिस बच्चे को लाइन बाय लाइन जितना उसने पढ़ा होगा और हमने क्योंकि हमने समरी पढ़ी तो हमारे बीच में फ़र्क पता है कहाँ जाता है। अब ये पूरा ना एक एक्सट्रैक्ट उठ के आ गया है, मतलब कि आपके पूरे चैप्टर का एक टुकड़ा उठ के आ गया है। अब यहाँ पे आपको ना ये पढ़ के थोड़ी सी आपकी दोस्ती सी नहीं हो पाएगी इस, इस एक्सट्रैक्ट से। आपको लगेगा कि यार ये क्या आ गया, ये क्या आ गया, ये क्या आ गया, मैं इसको उतना समझ नहीं पा रहा। लेकिन जिस बच्चे ने लाइन टू लाइन पढ़ा होगा ना भाई, उसको ये बात दिल से रिलेट होगी और वो जो एम सी क्यूज क्वेश्चन है उसको जल्दी जल्दी निपटाएगा। ये थोड़ा सा फर्क आ जाता है। इसलिए देखो यहाँ पे जो आप शीट देख रहे हो ना मेरे भाई, यहाँ पे आप अगर ये शीट देखोगे तो शीट, ये रही शीट, ठीक है। तो आज अगर मैं डेट आपको दिखा रहा हूँ तो आज चार तारीख है, मैं आपको lost Spring करा रहा हूँ। मैंने lost Spring के ना लाइन बाय लाइन एक्सप्लेनेशन डाली हुई है, और ये लाइन बाय लाइन भाई ऐसी एक्सप्लेनेशन है, अगर आप इसको खोल के देखोगे ना, ये देखो आपको प्रॉपर बुक ही रख के पूरे चीज़ें समझाई हुई है, हर एक वर्ड का मतलब समझाया हुआ है, सो that आपकी दोस्ती हो सके। और यकीन मानो सोलह नंबर का एक्सट्रैक्ट है भाई, सोलह नंबर बहुत बड़ी बात होती है। तो अगर आपको एक्सट्रैक्ट बेटर करने हैं तो लाइन बाय लाइन की तरफ थोड़ा दे, देखा करो।
ठीक है, अब देखो क्या कह रहा है, ये एक्सट्रैक्ट पहले पढ़ लेते हैं। Wherever they find food, ठीक है, जब भी उन्हें जो खाना मिलता है, they pitch their tents that becomes their transit home, वो वापस से अपने घर की तरफ चले जाते हैं, मतलब टेंटों के अंदर रहते हैं जो कि उनका एक्चुअल में घर बन जाता है। Children grow up in them, बच्चे उसी में बड़े होते हैं। बिकमिंग पार्टनर्स इन सर्वाइवल्स, वो जो है उनके पार्टनर बन जाते हैं, दोस्त बन जाते हैं उनके सर्वाइवल के अंदर, जो लोग वहाँ पे रहते हैं उनके बच्चे ही, ठीक है। And survival in Seemapuri means rag picking, Seemapuri के अंदर जीने का मतलब ही कूड़ा उठाना है। Though the years it it has acquired the proportion of the fine art, मतलब सालों के अंदर ये तो एक तरह की कला ही वहाँ पे बन गए, लोग बड़े साफ तरीके से जो है वो कूड़ा बीन लेते हैं, है ना। Garbage is, garbage to them is gold, जो कूड़ा है वो उनके लिए सोना है। It is their daily bread और roof over their head, even if it is a leaking roof, but for a children it is even more. वो कह रहा है कि उनकी डेली की जो, अ, ब्रेड एंड बटर है वो इस गार्बेज से ही आती है। उनके घर पे, उनके सर पे जो है वो छत है, भले ही वो छत जो है वो लीक कर रही हो, लेकिन बच्चों के लिए वही छत एक बहुत बड़ी चीज़ है, ठीक है। अब ज़रा इनके क्वेश्चंस जो है अटेम्प्ट लेते हैं। अब देखो, who are being referred as they in the given extract. अब देखो ये वाली बात है, मैं आपको कह रहा हूँ ना, अगर आप यहाँ पे दे देखोगे, when ever they find, दे का मतलब क्या होगा कि भाई उन लोगों को, अ, उन लोगों की बात हो रही है। अब यहाँ पे देखो आप पता है कहाँ कंफ्यूज हो सकते हो कि भाई अगर आपने लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ा कि भाई क्या वो साहिब की फैमिली तो नहीं थी, क्योंकि साहिब आलम की बात थी, क्या वो रैग पिकर की बात तो नहीं थी। अब देखो यहाँ पे मुकेश और बैंगल मेकर तो हम वैसे ही हटा देंगे, क्योंकि ये एक्सट्रैक्ट जो है वो हमारा आया किससे है, एक्सट्रैक्ट हमारा साहिब, साहिब आलम वाली स्टोरी में से आया। अब जिस बच्चे ने लाइन बाय लाइन नहीं पढ़ी उसको वो कंफ्यूज हो जाएगा कि यार ये कहीं मुकेश वाली फैमिली में से तो नहीं होगा, क्योंकि गरीबी की बात तो वो भी है। इसीलिए मैं कहता हूँ मेरे भाई, तो यहाँ पे जो दे बताया गया ना वो साहिब की फैमिली को नहीं बताया, वो रैग पिकर्स को जो है वो बताया गया कि जब भी पूरे रैग पिकर्स को फूड मिलता है तो वो अपने घर के अंदर घुस जाते हैं, ठीक है, बात है इसमें। The rag pickers have no identity, no permits, but dash enable them to buy grain. देखो जो रैग पिकर्स थे उनके पास कुछ भी नहीं था, बट एक चीज़ थी जिससे वो अपना जो है वो, अ, राशन खरीद लेते थे। वो क्या था भाई, वो थे हमारे राशन कार्ड। उनके पास सिर्फ राशन कार्ड था, उनके पास ना वोटर आईडी कार्ड था, ना आधार कार्ड था, ना पास पासपोर्ट, तो खैर बहुत ही बड़ी बात हो गई, ठीक है। तो ये कुछ भी नहीं था, सिर्फ राशन कार्ड था जिसकी वजह से उन्हें राशन मिल जाता था। Which of the following statement is not true. ध्यान रखना बच्चे, हमेशा से जब भी चीज़ें आती है ना बच्चे नॉट ट्रू को नहीं देखते। Which of the following statement is not true with the reference of the extract, कौन सी सही नहीं है। Seemapuri is situated in the periphery of Delhi, ये बात तो बिल्कुल ठीक है, ठीक है। Rag pickers has gradually acquired the proportion of fine art, हाँ बिल्कुल ठीक है भाई। पहला कह रहा है जो, जो सीमापुरी है वो दिल्ली के पेरीफेरी में थी, बिल्कुल है भाई, वही वाली बात है। और जो यहाँ पे जो, अ, अ, कूड़ा उठाना है वो एक तरीके की कला बन गई थी, ये बात भी बिल्कुल सत्य है।
Squatters who come from uh, Bangladesh have been living in Seemapuri since 1971 uh, 1971 without permits. Yes, without permits 1971 से ही रह रहे थे वो, ये बात भी बिल्कुल ठीक है। For the children rag picking is the only profession, नहीं ये सिर्फ ओनली प्रोफेशन रैग पिकिंग नहीं था, यहाँ पे और भी प्रोफेशन जो है छोटे छोटे लोग वो कर ले कर लिया करते थे, ठीक है। तो यस हमारा ऑप्शन नंबर डी जो है इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ये इसमें से सही स्टेटमेंट नहीं है। बात आई समझ में? चलो भाई आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कहता है, garbage has two meanings in rag pickers of Seemapuri, what are they? यार देखो गार्बेज जो है ना वो दो मतलब रखता था हमारा सीमापुरी के अंदर, और वो क्या थे? देखो यहाँ पे दो जो बात है वो वही वाली बात है जो मैं आपको बता रहा था कि जो बड़े लोग थे उनके लिए तो वो जीने का एक सहारा था, लेकिन बच्चों के लिए वो क्या था, एक तरीके का, एक तरीके का खजाना था, है ना। In Seemapuri older people rely on garbage for to survive and make living, ठीक है। उन बड़े लोगों के लिए वो जो है गार्बेज जो है एक तरीके का सर्वाइवल का जरिया था। They carefully go through the through the trash collecting things that can reuse and sold. वो बड़े ध्यान से जो है वो कूड़े की तरफ जाते थे और वो चीज़ें भी उठाते थे जो कि वो बेच सके या फिर रीयूज़ के अंदर ली जा सके, ठीक है। तो वो उनका तो जीने का सहारा था। But for the kids in the area garbage is like treasure hunt. उनके लिए एक ट्रेजर हंट था, वो आपस में ही कि चलो आज कुछ ना कुछ ढूंढते हैं, उनके लिए एक ट्रेजर हंट है, right. As they search through the piles of the trash they sometimes find the valuable items like silver coin. उनको बड़ी वैल्यूएबल चीज़ें मिल जाती थी, जैसे कि चांदी का सिक्का हो गया, एक रुपया हो गया। It is like exciting adventure for them. उनके लिए बड़ा ही एक्साइटिंग सा एडवेंचर था ये। A way to forget about tough parts of their daily life. उनके लिए एक रास्ता था उनकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो टफ ज़िंदगी जी रहे उनको भुलाने का सिर्फ एक ही ज़रिया था ये, ठीक है। Even if just for a little while, बस भले ही थोड़ी देर के लिए हो, बट हाँ यही एक ज़रिया था जिससे वो अपना सारा दुख दर्द भुला देते थे। कौन से बच्चे। सही है भाई, आगे चलते हैं। What makes the author embarrass at having made a promise that was not meant. देखो यहाँ पे जो हमारी अनीस थी, जब वो साहिब आलम से मिलती हैं तो साहिब आलम को बोलते हैं कि बेटा तू स्कूल जाएगा? बोलता है हाँ जाना है मुझे स्कूल, बट हमारे घर के आसपास तो कोई स्कूल ही नहीं है। तो अनीस उसको बोलती है कि, कि चल ठीक है, मैं जब तेरा स्कूल खोलूंगी तो तू पढ़ने आएगा? बोलता हाँ मैं बिल्कुल पढ़ने आऊँगा। तो अब अनीस जो है ना वो इतना भोला बच्चा है कि वो उसके पास जाने लग गया कि तुम्हारा स्कूल बना क्या, तुम्हारा स्कूल बना क्या, तुम्हारा स्कूल बना क्या। अब यहाँ पे हमारी अनीस जंग जो है ना उसको इतना एम्बेरस फील होता है कि यार मैंने इस बच्चे से ऐसा प्रॉमिस कर दिया जो कि कभी पूरा हो ही नहीं सकता, समझ रहे हो? मतलब कि वो उतने सक्षम नहीं है कि वो, वो स्कूल ही बना के दे पाए उसको, समझ रहे हो? तो वो उसको जो है बड़ा एम्बेरस सा लग रहा था। क्या है, On encountering with Sahib the author ask him to go to school ठीक है, जब जैसे ही वो साहिब से मिलती हैं, उनको, उसको स्कूल जाने के लिए बोलती है, ठीक है। Immediately at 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 the thought she realize that the advice must sound very hollow एकदम से वो उसको लगता है कि यार ये जो एडवाइस मैं दे रही हूँ बड़ी खोखली सी एडवाइस है कि क्योंकि ये जिएंगे कैसे, अगर ये बच्चे भी स्कूल चले जाएंगे तो जिएंगे कैसे। On the other hand Sahib replies that there is no school in the neighbourhood. Sahib वही कहता है कि भाई मेरे आसपास कोई भी स्कूल नहीं है। And he will go if the authorities make one. कह रहा है मैं, वो साहिब कहता है कि मैं ज़रूर जाऊंगा अगर अथॉरिटीज़ बनाएंगी तो। She ask him what if she start the school will he go. वहाँ पे वो कहती है कि अगर मैं स्कूल स्टार्ट करूँगी तो क्या तुम जाओगे। Sahib goes on asking her is your school ready. यहाँ पे साहिब डेली उससे आके पूछने लग गया था कि क्या तुम्हारा स्कूल रेडी है। She feels embarrassed at having made a promise that was not meant. इसलिए उसको जो है बड़ा ही एम्बेरस सा फील होता है कि यार ये मैंने कैसा इससे बेचारे भोले बच्चे के साथ जो मैंने प्रॉमिस कर दिया। तो मेरे भाई आई होप आपको क्लैरिटी मिली होगी इस चैप्टर के अंदर प्रॉपर पूरी समरी। और यकीन मानो सिर्फ इतने क्वेश्चन भी करके चले जाओगे ना, ये पूरे चैप्टर के आंसर्स क्वेश्चंस आप इजीली कर ले जाओगे। मैं बड़े ही छाट के क्वेश्चन आंसर्स रखता हूँ। आई होप आप इंजॉय कर रहे हो। ऐसे ही बेस्ट ऑथेंटिक जेन्युइन वीडियोस हमेशा आप लोगों के लिए बनाता रहूँगा। मिलता है इस नेक्स्ट वीडियो के अंदर, मुझे दीजिएगा इजाज़त। Till then bye and take care.